तो हेलो गाइस, तो यार आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे हमारे हीरो ऐश केचम के ड्रीम टीम के बारे में। यार अगर मेरा मतलब तुम अभी तक नहीं समझे तो यार मेरा कहने का मतलब ये है कि यार आज तक जितने भी ऐश ने पोकेमॉन्स पकड़े हैं गाइस, उन सारे पोकेमॉन्स में से हम लोग अपने ऐश केचम के सिक्स पोकेमॉन्स के बारे में बात करेंगे जो कि हमारे ऐश केचम के सबसे पसंदीदा एंड स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन्स हैं। और हाँ गाइस, I bet कि हम सब में से मेजोरिटी में फैंस की ये ड्रीम टीम होगी। और हाँ गाइस, ऑब्वियसली अगर ऐसी ड्रीम टीम हम लोग के ऐश केचम के पास होगी तो फिर गाइस हम लोग के हीरो ऐश को कोई भी नहीं हरा पाएगा। I repeat, कोई भी नहीं। और हाँ गाइस, अगर हम लोग के हीरो ऐश के पास ऐसी उसकी ड्रीम टीम होती है then guys आने वाले पोकेमॉन वर्ल्ड चैंपियनशिप में भी हम लोग का हीरो ऐश आसानी से जीत जाएगा। और हाँ यार, मैं तुमको ये पहले बता दूं कि ये कोई रैंकिंग नहीं होने वाली है गाइस, ये सिंपली हम लोग के ऐश केचम की ड्रीम टीम की लिस्ट है। सो गाइस, वीडियो काफी ज्यादा ऑसम होने वाली है, इसीलिए अगर इस चैनल पे नए हो तुम तो यार इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और हाँ यार, मोस्ट इंपॉर्टेंटली लाइक कर देना इस वीडियो को, लाइक किए मैं 400 Likes. एंड गाइस मुझे Instagram पे फॉलो करना मत भूलना बिल्कुल भी, और तो और हो सके तो इस वीडियो को शेयर कर देना। अब चलो यार, अब अपने वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। गाइस सिक्स नंबर पे हम लोग का आता है सेप्टाइल। गाइस हम लोग का सेप्टाइल ऐश का first fully evolved grass type Pokemon था। एंड गाइस ऐश का सेप्टाइल एक ऐसा पोकेमॉन था जो कि डुअल टाइप नहीं था। यार मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यार जब हम लोग के हीरो ऐश ने सेप्टाइल को पकड़ा था उस समय हम लोग के हीरो ऐश के पास बहुत सारे डुअल टाइप पोकेमॉन्स थे। गाइस सेप्टाइल ने हम लोग के हीरो ऐश को कई लीग्स में बहुत से लेजेंडरी बैटल्स जिताई हैं और गाइस इसीलिए ऐश एंड सेप्टाइल को एक दूसरे पे बहुत ही अच्छा विश्वास है। और हाँ गाइस, सेप्टाइल हमेशा एक सीरियस मूडी पोकेमॉन रहा है। और गाइस ये एक ऐसा पोकेमॉन है जो कि मिथिकल पोकेमॉन्स को भी हरा सकता है आराम से। तो हाँ गाइस, इन्हीं सब चीजों की वजहों से हम लोग का सेप्टाइल ऐश का ड्रीम टीम डिजर्व करता है।
नंबर फाइव लुकैरियो। गाइस हम में से जो लोग पोकेमॉन जर्नी सीरीज को फॉलो करते हैं गाइस उन सबको तो मालूम ही होगा कि हम लोग का लुकैरियो अभी हाल ही में ही रियोलू से इवॉल्व हुआ है। गाइस अपना लुकैरियो हम लोग के ऐश का first non mythical steel type Pokemon है। गाइस अभी हाल ही में ही पोकेमॉन जर्नीज के एपिसोड्स में हम लोगों को कुछ बैटल्स में ऐश एंड लुकैरियो का बहुत ही अच्छा बॉन्ड देखने के लिए मिला है। एंड गाइस हमारा लुकैरियो एक लौता ऐश का पोकेमॉन है जिसने ऑरा स्फेयर बहुत ही जल्दी सीख लिया। गाइस जैसे कि हम सब जानते हैं कि स्टार्टिंग में हम लोग का रियोलू ऐश के ऊपर विश्वास नहीं करता था। एंड गाइस स्टार्टिंग में ना ही उसका बॉन्ड अच्छा था और ना ही वो स्ट्रॉन्ग था, बट अब जब वो लुकैरियो बन गया है तब वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग बन चुका है एंड ऐश के साथ उसका बॉन्ड भी बहुत ही ज्यादा ताकतवर हो गया है। नंबर फोर्थ इन्फर्नेप। गाइस हम लोग का इन्फर्नेप ऐश का one of the strongest fire type Pokemon है अभी तक का। Guys Pokemon Diamond and Pearl series के स्टार्टिंग में सब लोग इन्फर्नेप को एक बहुत ही ज्यादा ओवर पावर्ड पोकेमॉन मानते थे एंड हाँ ऑफ कोर्स अभी भी है। गाइस जैसे कि हम सबको मालूम है कि इन्फर्नेप का फर्स्ट फॉर्म यानी कि चिमचार पहले पॉल का हुआ करता था जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग ट्रेनर है। और हाँ यार, हम लोग के चिमचार को उसी ने छोड़ा था।
बट गाइस उसके बाद हम सबको पता है कि हम लोग के हीरो एस ने उस चिमचार को पकड़ लिया था ताकि चिमचार को एक बहुत ही अच्छा और लॉयल ट्रेनर मिले। गाइस infernape एक ऐसा पोकेमोन है जो कि अपने सामने स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग पोकेमोन देखने के बाद भी नहीं डरता है और पीछे कदम नहीं उठाता है। गाइस हम लोग की infernape ने ऐसे ऐसे बैटल्स एस को जिताए हैं जहां पे जीतने का चांस नहीं था। गाइस इन सब चीजों से तो तुम समझ ही सकते हो कि हम लोग का हीरो एस infernape को कितना प्यार करता था। और हाँ, ये भी तुम समझ ही सकते हो कि हम लोग का infernape कितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। Number three Charizard. Guys starting में चारिजार्ड भी एस को पसंद नहीं करता था। और हाँ यार, जब हमारा चारिजार्ड एस की बात नहीं मानता था तब तो हमारा एस भी कभी कभार उसे हेट करने लगता था। बट गाइस टाइम के साथ चारिजार्ड को अपने ट्रेनर के ऊपर भरोसा हो गया और फिर गाइस चारिजार्ड हम लोग के हीरो एस के ऊपर विश्वास करने लगा। और गाइस ऐसे ही एस एंड चारिजार्ड की बॉन्डिंग बहुत ही ताकतवर होते गई। गाइस चारिजार्ड एक ऐसा लौता पोकेमोन है जो कि अपने नॉर्मल फॉर्म में मिथिकल पोकेमोन्स को हरा सकता है। एंड गाइस जब हमारा चारिजार्ड मेगा एवोल्यूशन फॉर्म में आ जाता है तब वो लेजेंडरी पोकेमोन्स को आराम से हरा सकता है। Number second Pikachu. Guys Ash के पिकाचू के बिना ये लिस्ट पूरी नहीं हो सकती है, क्योंकि यार हम लोग का पिकाचू एस का दोस्त नहीं, एस का पोकेमोन नहीं, एस की सोल है। जैसे कि हम सबको मालूम है कि पिकाचू के बगैर हम लोग एस को इमेजिन नहीं करते हैं। And guys emotionally Ash and Pikachu एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। एंड हाँ गाइस हम लोग के पिकाचू ने लेजेंडरी पोकेमोन लाइक लैटियोस को भी हराया है। गाइस तुम लोग एक तरीके से ये भी कह सकते हो कि एस एंड पिकाचू की दोस्ती पोकेमोन वर्ल्ड में सबसे ज्यादा अच्छी है। वो दोनों एक दूसरे के लिए जान भी दे सकते हैं। एंड हाँ यार ऑफ कोर्स पिकाचू जरूरत से ज्यादा ताकतवर है। और हाँ यार अगर हम लोग एस की ड्रीम टीम की बात करेंगे तो पिकाचू उसमें आएगा ही। नंबर वन एस का स्ट्रॉन्गेस्ट पोकेमोन greninja. गाइस इस पोकेमोन की लुक तो पावरफुल है ही, बट यार इससे कई ज्यादा ये पावरफुल है। और हाँ गाइस ये इतना पावरफुल है कि कुछ लेजेंडरी एंड मिथिकल पोकेमोन्स को ये आराम से हरा सकता है। गाइस हमारा greninja भी एस के सोल से डायरेक्टली जुड़ा हुआ है। और हाँ गाइस पोकेमोन वर्ल्ड में सबसे ज्यादा strong bond evolution Ash and Greninja का है। तो गाइस आज की वीडियो को ये पे करते हैं खत्म। comment सेक्शन में बता देना कि आज की वीडियो तुमको कैसी लगी एंड एस की ड्रीम टीम तुम्हें कैसी लगी। बाकी यार अगर अभी नए हो एंड अभी तक तुमने सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि गाइस इस चैनल पे तुमको ऐसे ही अच्छे अच्छे कंटेंट मिलते रहते हैं। एंड गाइस अगर अभी तक इस वीडियो को तुमने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो। एंड गाइस अब करते हैं अपने वीडियो को ये पे समाप्त। मिलता हूँ मैं जल्दी एक ऑसम वीडियो के साथ। Till then bye.